Hello friends, welcome to universe classes. स्वागत है आपका universe classes में। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Railway Group D के लिए साइंस की प्रैक्टिस सेट। इसमें हमारा है प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन। हम उम्मीद करते हैं कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है और आप काफ़ी मेहनत कर रहे हैं अपनी जॉब को पाने के लिए, अपनी प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए। हम लोग सबसे पहले फिजिक्स को डिस्कस किए हैं। इसके पहले छः सेट हमने डिस्कस किया है। ये सातवां सेट है जो कि पूरा फिजिक्स है। तीन प्रैक्टिस सेट और आएगा जो कि होगा पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का, यानी कि दस सेट हम लोग फिजिक्स करने वाले हैं। उसके बाद लगभग बीस प्रैक्टिस सेट बीस बीस क्वेश्चन का हम लोग डिस्कस करेंगे बायो के लिए। उसके बाद जो है केमिस्ट्री का लगभग दस सेट। उसके बाद फिर जो है हम अगले वीक से यानी कि नेक्स्ट मंडे से कंबाइन प्रैक्टिस सेट शुरू करूंगा लगभग पच्चीस से तीस क्वेश्चन का, जो कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से मिला करके होगा और आपकी तैयारी को काफ़ी मजबूत बनाएगा, जो कि आपको साइंस में पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन लाने की क्षमता रखता है। तो आइए शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चन की। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करिए जिससे कि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। कोई भी सुझाव हो, सजेशन हो, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। आइए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप हो सके तो नोट कर लीजिए, या फिर यदि आप चाहते हैं पीडीएफ तो इसकी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? Electric motor, electric generator, transformer या फिर दृष्टकारी। तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक यांत्रिक ऊर्जा में इलेक्ट्रिक मोटर कन्वर्ट करता है। Option number A is correct answer. परिवर्तक यानी कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्वप्रेरण, स्वप्रेरण, पारस्परिक प्रेरण, विद्युत चुंबकीय प्रेरण या फिर लॉरेंज का नियम। तो ट्रांसफार्मर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। Option number C is correct answer. Fuse एक विद्युत परिपथ इलेक्ट्रिक सर्किट की सुरक्षा निम्न में से किससे करता है? अभी अतिभारण, ऊर्जा के एक रूप को दूसरे रूप में परिवर्तन, धारा परिवहन या फिर धारा उत्प्रेरण। तो ये करता है अतिभारण यानी कि overloading. Option number A is correct answer है। सर्किट में विद्युत की उपस्थिति को पता लगाने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? अमीटर, वोल्टमीटर, रिहिस्टो रिहिस्टो रिहिस्टैट या फिर गैल्वेनोमीटर। बात करते हैं अमीटर की। अमीटर क्या होता है? यह एक ऐसी युक्ति है जिसका उपयोग किसी विद्युत परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा का मान ज्ञात करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है अमीटर का। बात करते हैं वोल्टमीटर के लिए। वोल्टमीटर का प्रयोग जो है किसी विद्युत परिपथ के किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य उत्पन्न विभवांतर को मापने के लिए किया जाता है।
रिहोस रिहोस्टेट क्या है? यह एक चर परिवर्ती यानी प्रतिरोधक है जिसका उपयोग जो है केस उपयोग विद्युत परिपथ में धारा को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है इसका उपयोग रिहोस्टेट का। और लास्ट में है गैल्वेनोमीटर, जिसका उपयोग विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। इस तरह से option number D is correct answer है। बाकी इन तीनों को आप नोट कर सकते हैं। निम्न में से कौन सी युक्ति विभिन्न उपकरणों को श्रेणी क्रम में जोड़ने का काम करती है? स्विच, संयोजक तार, रेगुलेटर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो सबको जोड़ के रखती है वो क्या है? संयोजक तार। Option number B is correct answer. बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तांबा, एल्युमिनियम, टंगस्टन या फिर मिश्र धातु। तो जो फिलामेंट होता है वो टंगस्टन का बना होता है। Option number C is correct answer. चालक के माध्यम से प्रवाहित एक धारा होती है विभवांतर के प्रत्यक्ष आनुपातिक, प्रतिरोध के प्रत्यक्षतः आनुपातिक, वोल्टता के व्युत्क्रम आनुपातिक या फिर इनमें से कोई नहीं। यह होता है विभवांतर के प्रत्यक्षतः आनुपातिक। Option number A is correct answer. Next question है, आवेशित की गई एक वस्तु द्वारा किसी अन्य आवेशित की गई वस्तु अथवा आवेशित न की गई वस्तु पर लगाए गए बल को क्या कहते हैं? चुंबकीय बल, विद्युत स्थैतिक बल, गुरुत्वाकर्षण बल या फिर यांत्रिक बल। तो इसको बोलते हैं विद्युत स्थैतिकी बल। Option number B is correct है। प्रत्यावर्ती धारा यानी कि एसी अल्टरनेटिव करंट को एक दिश धारा डायरेक्ट करंट में किसके प्रयोग के जरिए परिवर्तित किया जाता है या फिर जा सकता है? प्रवर्धक, एम्पलीफायर, स्थिरक जिसको हम लोग स्टेबलाइजर बोलते हैं, दिष्टकारी रेक्टिफायर या फिर डी ट्रांसफार्मर। तो यह किया जाता है दिष्टकारी यानी कि रेक्टिफायर के द्वारा। Option number C is correct answer. रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? विद्युत चुंबक, फोटोसेल, विद्युत अपघटन, संचायक सेल। तो यह किया जाता है संचायक सेल द्वारा, जिसे सेकेंडरी सेल कहते हैं, जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। सामान्य उपयोग में आने वाली जैसे बैटरियाँ हो गई, दो प्रकार की होती हैं, एक लेड अम्ल संचायक सेल और एक होता है क्षारीय संचायक सेल। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? डायनेमो, माइक्रोफोन, विद्युत मोटर या फिर बैटरी। तो ये डायनेमो द्वारा किया जाता है। Option number A is correct answer है।
इनमें से कौन सा विद्युत का सर्वोत्तम चालक है? सर्वोत्तम चालक पूछा गया है। साधारण जल, उबला हुआ जल, समुद्री जल या फिर आश्वित जल। कौन सा जल हो जाएगा? इसमें होता है समुद्री जल। जो समुद्री जल होता है वो साधारण जल, उबला हुआ जल, आश्वित जल में सर्वोत्तम चालक है। समुद्री जल में विभिन्न प्रकार के जो त्वरण घोले होते हैं जो कि विद्युत प्रवाहित करने पर धनायन और ऋणायन में टूटकर विद्युत के प्रवाह में मदद करते हैं, इसलिए option number C is correct है। किसी बस की चाल बढ़ने पर ही रोशनी का बढ़ना यह किस स्थिति को दर्शाता है? कमज़ोर बैटरी, कमज़ोर सर्किट, टायरों में हवा का कम होना, ईंधन में टंकी, ईंधन टंकी में कम डीजल का होना। तो कोई बस है या फिर कोई बाइक ही ले लीजिए जिसकी बैटरी कमज़ोर होती है, तो या यदि आप एक्सीलेटर को ज़्यादा लेते हैं या फिर एक्सीलेटर को तगड़ा करते हैं तो क्या होता है, उसकी लाइट थोड़ी तेज़ होती है। जैसे एक्सीलेटर अब कमज़ोर पड़ता है, लाइट जो है कमज़ोर हो जाती है। इस तरह से इसको रिलेट कर सकते हैं। तो ये दर्शाता है कमज़ोर बैटरी का। प्रकाश वोल्टी सेल होता है सौर cell, thermal cell, sulphur cell या फिर मोल सेल। तो प्रकाश वोल्टी सेल क्या होता है? यह होता है एक सौर cell. Option number A is correct answer. Next question, last question है इस वीडियो सेशन का। क्या एक निष्क्रिय दो टर्मिनल का विद्युत घटक है जो सर्किट यानी परिपथ तत्व के रूप में विद्युत प्रतिरोध लागू करता है? प्रतिरोधक, डायोड, ट्रांजिस्टर या फिर संधारित्र। तो यह होता है प्रतिरोधक। Option number A is correct answer. अब बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ जो है क्वेश्चन ऑफ द डे। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसका जो सही आंसर होगा वो अगली वीडियो में डिस्कस कर दी जाएगी। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था इसको बताना है। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी सुझाव हो तो सजेशन हो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।